Hello everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको पुराने Top से गरम मोजे और गरम टोपी बनाना बताऊंगी। तो यहाँ पर मैंने एक वुलन Top लिया हुआ है और ये देख सकते हैं आप स्ट्रेचेबल है। तो इसी तरह से हमें कोई भी स्ट्रेचेबल Top या फिर कपड़ा लेना है। अब इसका जो बॉटम वाला पार्ट है यहाँ से मैं कैप यानी कि टोपी को कट करूँगी, तो नज़दीक से आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ बॉटम वाली तरफ से ऊपर को हमें 10 इंच पे एक निशान लगाना है और अगर आप थोड़े से बड़े साइज़ का बनाना चाहते हैं तो 11 से 11.5 इंच पे निशान लगाइए। अब ये जो लाइन हमने खींची है यहाँ पे देखिए कपड़ा स्ट्रेचेबल है मेरा, इसलिए मैं यहाँ पे सिर्फ 7.5 इंच पे निशान लगा रही हूँ। तो इस तरह से हमें 7.5 इंच पे निशान लगाना है और अगर आपका कपड़ा कम स्ट्रेचेबल है तो आप इसको 8 या फिर 8.5 इंच पे निशान लगाइए। सेम इसी तरह से हमें नीचे की तरफ पे भी 7.5 इंच पे निशान लगा लेना है और इन दोनों पॉइंट्स को मिलाते हुए एक सीधी लाइन खींच लेनी है। अब सेम मार्किंग के ऊपर ही हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। कटिंग करने के बाद इसकी जो दो साइड्स हैं इसमें हमें सीधा सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए दोनों को इस तरह से मिलाते हुए रखना है और थोड़ी थोड़ी दूरी पे इसमें सिलाई लगाते जाना है। सेम इसी तरह से इसकी जो दूसरी वाली साइड है इसमें भी हम यहाँ पे सिलाई लगा के इसको ज्वाइन कर लेंगे। तो देखिए दोनों तरफ मैंने सिलाई लगा दी है। अब हमें ये इसको सीधी तरफ को पलट देना है और सीधी तरफ को पलटने के बाद इसका जो बॉटम वाला हिस्सा है इसको हमें 1.5 से 2 इंच का करीब ऊपर को फोल्ड कर देना है। फोल्ड करके या तो आप कच्ची सिलाई लगा सकते हैं या फिर ये जो साइड वाला हिस्सा है यहाँ पर के मार्जिन को बाहर की तरफ को करना है और उसके बाद हाथ से इसमें तुरपाई कर देनी है। ध्यान रहे तुरपाई करते टाइम अंदर वाले कपड़े को हमें साथ में सिलना है। ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसको स्टिच कर लिया है। सेम इसी तरह से दूसरी तरफ भी हमें सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे देखिए दोनों तरफ मैंने तुरपाई कर ली है। अब हमें कैप को वापस से उल्टी तरफ को टर्न करना है और सुई धागे की मदद से इसमें पूरी गोलाई में बड़े-बड़े से इसमें हमें टाँके लगा लेने हैं। तो पूरे में इसमें मैंने सुई धागे से सिल लिया है। अब कपड़े को एक और को इकट्ठा करते हुए हमें इसको टाइट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर इसको लॉक कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसमें भी सिलाई लगा के इसको लॉक कर लिया है और अब हमें ये कैप को सीधी तरफ को पलटना है और इसको सीधी तरफ को पलटने के बाद अब इसके ऊपर हमें यहाँ पर एक पॉम्पॉम बनाना है। तो पॉम्पॉम बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक ऊन लिया हुआ है और इसको हमें अपनी उंगलियों में इस तरह से लपेटते जाना है।
अब इसको हमें इस तरह से निकालना है और उसके बाद एक डोरी लेनी है और इसको बीचों बीच से बांध लेना है। अब हमें इसको साइड से जो फोल्डेड वाला पार्ट है इसको कट करके ओपन कर लेना है और कट करने के बाद इसको इस तरह से आप फैला लीजिए और जितना भी एक्स्ट्रा धागा है उसको कट करके यहाँ पे ट्रिम कर लेना है हमें और बराबर करते जाना है। तो ये मैंने ट्रिम कर लिया है और इसमें से एक डोरी को मैंने बचा लिया है। अब इसमें हमें सुई को लगाना है और सुई लगाने के बाद अब मैं यहाँ पे कैप ले रही हूँ और इसको हमें यहाँ पे इसकी सीधी तरफ पे लगाना है। तो सुई को इस तरह से आप अंदर को डालिए और अंदर को करने के बाद हमें इस धागे को अंदर की तरफ पे स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पे इस तरह से मैं इसमें नॉट लगा लूँगी। तो ये मैंने यहाँ पे बांध लिया है धागे को और ये हमारी कैप बनके यानी कि टोपी बनके तैयार हो गई है। तो मैं वापस से जो बचा हुआ Top था वो ले रही हूँ और इसकी जो स्लीव्स है यहाँ से मैं इसमें से सॉक्स की कटिंग करूँगी। तो एक तरफ पे मैं आपको थोड़ा सा नज़दीक से दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये स्ट्रेचेबल है कपड़ा यहाँ पर भी। अब हमें अपने पाँव को इस तरह से इसकी स्लीव्स के अंदर को डालना है और जितने भी आपको सॉक्स की लंबाई चाहिए उतने तक आप इसको पहन लीजिए। और उसके बाद हमारा यहाँ जो फ्रंट में ऊपर की तरफ पे पाँव का शेप है सेम इसी शेप पे हमें यहाँ पे चौक से निशान लगा लेना है। तो ये मैंने चौक से निशान लगा लिया है। अब इसमें हमें थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए इसकी कटिंग कर लेनी है। सेम इस तरह से दूसरी तरफ की स्लीव में ले रही हूँ और ये वाले सॉक्स को हमें पलटते हुए इस तरह से यहाँ पे रखना है और इसमें भी सेम इसी मार्किंग के ऊपर हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अब इसमें हमें यहाँ पर अंगूठे का शेप बनाना है। तो उसके लिए देखिए पहले हमें इस कपड़े को उल्टी तरफ को पलट लेना है। उसके बाद जो ऊंची वाली बड़ी वाली साइड है वहाँ पे अंगूठा आएगा और साइड में हमारी उंगलियाँ आएंगी। तो इस तरह से हम अंगूठे का शेप बना लेंगे और साइड में उंगलियों का शेप भी बना लेंगे। अब सेम मार्किंग के ऊपर हमें इसमें सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा ली है। अब थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। अब इसके बीच में हमें यहाँ पे एक बड़ा सा कट लगाना है, बस ध्यान रहे कि सिलाई ना कटे। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पे कट लगा लिया है। अब इसको हमें सीधी तरफ को पलट लेना है और ये आप देख सकते हैं हमारे सॉक्स बनके यहाँ पर तैयार हो गया है। सेम इसी तरह से हमें दूसरे तरफ का सॉक्स भी बना लेना है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.